दोस्तों वाहन निर्माता कंपनी maruti suzuki एक ऐसी कार में कंपनी है जो इंडियन मार्केट में करोड़ों दिलों पर राज करती है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि अभी तक maruti suzuki ने अपने लवर्स के हर ख्वाहिशों को पूरा करती आ रही है। इसी बीच maruti suzuki का काफ़ी मशहूर प्रोडक्ट vitara brezza S U V का काफ़ी ज़्यादा कस्टमर बेस है और एक टाइम पर इस एस यू वी को लोगों ने काफ़ी ज़्यादा प्यार दिया था और इस एस यू वी की सेलिंग पावर भी काफ़ी बेहतरीन थी। लेकिन आज के डेट में देखा जाए तो अब इस एस यू वी को लोगों ने पूछना ही बंद कर दिया है। दोस्तों आइए खुलकर बात करते हैं। उससे पहले नमस्कार दोस्तों और आपका स्वागत है SMART Car Review में। दोस्तों जहां आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं India customer favourite and best selling S U V Vitara Brezza S U V next generation के बारे में। दोस्तों जिस टाइम पर इस एस यू वी को लॉन्च किया गया था उस टाइम पर एस यू वी का क्रेज काफ़ी ज़्यादा था और रोड पर चलते वक्त हर एक पहली दूसरी तीसरी गाड़ी maruti suzuki Vitara Brezza ही एस यू वी देखने को मिलती थी। लेकिन एस यू वी के मोहल्ले में कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है तो इस मामले में लोगों ने vitara brezza S U V को लेना ही छोड़ दिया है। रीज़न ये है कि vitara brezza S U V के सेगमेंट में जो भी कारें हैं उसमें काफ़ी अच्छी क्वालिटी, बेहतरीन फीचर्स, एकदम मस्त डिजाइन, सनरूफ ऑप्शन, ये सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो maruti suzuki Vitara Brezza S U V में ये फीचर्स कहीं ना कहीं कमी पहुंचाती है और कहीं ना कहीं ये कमी निकलती है। तो अब maruti suzuki की तरफ से जैसा कि कुछ लीक और अपडेट निकल कर आ रहे हैं उससे ये कंफर्म होता है कि maruti suzuki अब अपनी brezza न्यू मॉडल के एडिशन पे काम कर रही है, यानी नेक्स्ट जनरेशन के एडिशन पे काम कर रही है, जिसमें इसके डी आर एल्स और फ्रंट ग्रिल और इसका पूरा हेडलैम्प को चेंज कर दिया गया है। तो उसी के बारे में आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना ताकि आपसे upcoming new model Vitara Brezza S U V से जुड़ी तमाम अपडेट आपसे मिस ना हो। और आपको कोई भी स्मार्ट कार की रिव्यू चाहिए तो सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल SMART Car Review को। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करना। तो दोस्तों लोगों ने जब vitara brezza S U V को जब पेट्रोल मॉडल के साथ चलाया तो डीजल इंजन में कहीं ना कहीं कमी को महसूस करते थे, लेकिन अब new model Vitara Brezza S U V petrol engine के साथ साथ डीजल इंजन की ऑप्शन में भी आपको देखने को मिलने वाली है। दोस्तों ये बात कंफर्म नहीं किया गया है कि new model Vitara Brezza S U V को सी एन जी की ऑप्शन में भी लॉन्च किया जा सकता है या नहीं। तो वहीं दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं new model Vitara Brezza S U V के लुक्स और डिजाइन की। तो आने वाली new Brezza S U V looks में काफ़ी ज़्यादा बोल्ड और डिजाइन में डुअल टोन थीम के साथ नजर आने वाली है। वहीं इसके एक्सटीरियर फ्रंट में आपको बिल्कुल नया फ्रंट ग्रिल के साथ सुजुकी के एक नया बड़ा सा लोगो देखने को मिलेगा और साथ ही आपको न्यू डिजाइन प्रोजेक्टर हेडलैम्प के साथ नया डी आर एल्स देखने को मिलने वाला है। और साथ ही आपको इसके एक्सटीरियर में नए डिजाइन बम्पर के साथ बिल्कुल नए डिजाइन की फॉग लैम्प की हाउसिंग देखने को मिलेगी। ओवरऑल इसका फ्रंट लुक पहले से ज़्यादा प्रीमियम देखने को मिलने वाला है। रेयर में आपको नई L E D tail light, shark fin antenna, S U V skid plate front and rear में, O R V M भी टर्न इंडिकेटर और टायर के साथ आपको R seventeen R eighteen inch तक की बिल्कुल नए डिजाइन की एलॉय व्हील की ऑप्शन जैसे फीचर्स आपको इसके एक्सटीरियर लुक्स में देखने को मिलने वाले हैं।
दोस्तों साथ ही ये भी खबर निकल कर आ रही है कि new model Vitara Brezza S U V में आपको डुअल टोन और मोनोटोन कलर की ऑप्शन भी देखने को मिलने वाला है। दोस्तों maruti suzuki ने अपनी vitara brezza S U V को एसयूवी सेगमेंट में सबसे ऊपर रखने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है। दोस्तों वहीं अब बात आती है इसके इंजन पावर की, तो इसमें कितने लीटर का इंजन आने वाला है। तो पहली बात मैं आपको बता दूं, इसमें आपको पेट्रोल मॉडल के साथ साथ डीजल इंजन की भी ऑप्शन देखने को मिलने वाली है।
को देखते हुए जो नई जनरेशन vitara brezza S U V अब जो इंजन आएगी वो रह सकता है वन पॉइंट फाइव लीटर का mid hybrid B S six engine, जो कि एक सौ चार पी एस के करीब पावर और एक सौ अड़तीस न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। और इस इंजन के साथ आपको दो ट्रांसमिशन की ऑप्शन देखने को मिल सकता है, जो कि मैनुअल के साथ साथ ऑटोमेटिक होगी। और वहीं आप इसकी माइलेज की बात करो तो इसमें आपको मैनुअल के साथ सत्रह पॉइंट तीन किलोमीटर प्रति लीटर के साथ माइलेज देखने को मिल सकता है, जो कि बहुत ज़्यादा सही होगी। और वहीं अगर इसके ऑटोमेटिक माइलेज में आपको अठारह पॉइंट सात किलोमीटर प्रति लीटर की देखने को ऑटोमेटिक इंजन में माइलेज देखने को मिलेगा। दोस्तों जिनेवा मोटर शो में इस कार को शोकेस किया गया था, वहां इस कार को फोर व्हील ड्राइव की ऑप्शन में देखा गया था, लेकिन इंडियन मार्केट में जो कार एसयूवी लॉन्च होगी वो फोर व्हील ड्राइव की ऑप्शन में नहीं आएगी, ये टू व्हील ड्राइव की ऑप्शन में ही आने वाली है। और अभी की vitara brezza S U V में पेट्रोल इंजन की ऑप्शन भी देखने को मिलती थी, जिससे लोगों को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा vitara brezza से डीजल इंजन की कमी देखने को मिलता था। लेकिन अब जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन की maruti suzuki Vitara Brezza आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि पेट्रोल इंजन के साथ साथ आपको डीजल इंजन के साथ पेट्रोल हाइब्रिड इंजन की ऑप्शन भी देखने को मिलने वाली है, जो कि vitara brezza S U V के चहीते थे उनको काफ़ी खुशी मिलने वाली है, जो कि maruti suzuki के लिए काफ़ी सही होने वाला है। और ये डीजल इंजन की बात करें तो इसमें आपको ये डीजल इंजन एक पॉइंट पाँच लीटर का डीजल इंजन होगा, जो कि बी एस सिक्स नाम के साथ चौरानवे पी एस के करीब पावर और दो सौ पच्चीस न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। और ये डीजल इंजन आपको ऑटोमेटिक के साथ साथ मैनुअल ऑप्शन में भी अवेलेबल होने वाली है। दोस्तों वहीं थोड़ा ध्यान दे इसके इंटीरियर की तरफ तो twenty twenty one Maruti Suzuki Vitara Brezza S U V car के इंटीरियर को पहले के ज़्यादा काफ़ी स्पेशियस और काफ़ी प्रीमियम बनाया गया है। इसके इंटीरियर फ्रंट में आपको दस इंच के करीब इनपुट टच स्क्रीन डिस्प्ले दिया जाता है, जो कि कनेक्टिविटी जिसमें आपको यूट्यूब भी मिल जाएगा और स्मार्ट कनेक्टिविटी कन्वीनियंस के एडवांस फीचर को सपोर्ट करेगा, जिसमें कि आप अपने गाड़ी के हर एक फीचर्स को मैनेजमेंट कर सकते हो। और साथ ही आपको न्यूली डिजाइन सॉफ्टवेयर डैशबोर्ड के साथ एक नई स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी सॉफ्ट होगी और सुजुकी की बेजिंग के साथ लैस होगी। और ये स्टीयरिंग पावर स्टीयरिंग होने वाला, यानी पूरा विंडो कंट्रोल और पूरा म्यूजिक कंट्रोल आपके हाथों में होगा। और साथ ही आपको इसके इंटीरियर में सेवन इंच तक की डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जिसमें कि आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और साथ ही आपको इसके इंटीरियर में पुश स्टार्ट स्टॉप बटन है, Wireless mobile phone charging, five seating arrangement, heated and ventilated seat, voice command safety features, keyless entry जैसे फीचर्स आपको इसके इंटीरियर लुक्स में देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक एक खबर निकलते आ रही है कि new Vitara Brezza S U V car में सनरूफ की ऑप्शन भी देखने को मिल सकती है। दोस्तों पहले वाली vitara brezza S U V में ये सारे फीचर्स अवेलेबल नहीं थे, लेकिन एस यू वी के सेगमेंट में जो स्मार्ट फीचर्स आ रहे हैं उसे देखते हुए मारुति ने vitara brezza का एस यू वी को काफ़ी अच्छे से डिजाइन देने के साथ साथ एक मस्कुलर लुक दिया है। तो ये थे इसके इंटीरियर की फीचर्स। वहीं अब बात आती है इसके सुरक्षा कवच यानी सेफ्टी की, तो twenty twenty one Maruti Suzuki की upcoming next generation Maruti Vitara Brezza S U V car के सेफ्टी में आपको सेफ्टी फीचर्स भी इस एस यू वी कार के काफ़ी बढ़िया हैं, लेकिन अब जो आने वाली vitara brezza है उसको और भी ज़्यादा काफ़ी पावरफुल बनाया गया है, because इस कार को फोर स्टार की रेटिंग मिली है, बाकी सारे कार को थ्री स्टार की रेटिंग मिली हुई है। तो इस बात से अनुमान लगाया जा सकता है कि मिड क्वालिटी में vitara brezza S U V काफ़ी बढ़िया है। जो कि इस कार की बॉडी है वो आपको हाई स्टैंड स्टील बॉडी देखने को मिलने वाली है और साथ ही आपको इसके सेफ्टी में six airbag, three sixty degree view camera with reverse parking camera, hill launch assistant, down hill control, electronic stability program, anti theft alarm system. तो सेफ्टी के मामले में भी आपकी vitara brezza काफ़ी बहुत सही होने वाली है। और ये जो सेफ्टी के फीचर्स हमने आपको बताए हैं ये सारे फीचर्स आपको टॉप मॉडल में अवेलेबल होंगे। आप जैसे जैसे बेस मॉडल में आते जाओगे वैसे आपके फीचर्स डिस्कवर होते जाएंगे। तो दोस्तों ये थे इसके सेफ्टी के फीचर्स। अब जो इसकी Maruti Suzuki Vitara Brezza S U V car की लॉन्च होने वाली है वो होने वाली है इंडियन मार्केट में ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लास्ट या ट्वेंटी ट्वेंटी टू के फर्स्ट मंथ तक लॉन्च किया जाएगा। इसका सीधा सीधा मुकाबला महिंद्रा की X U V three double O, Kia की सेल्टस, हुंडई की क्रेटा, निसान की मैग्नाइट जैसे शानदार कारों से कड़ी टक्कर होगी। तो फाइनली इसकी कार की प्राइस इंडियन मार्केट में एक अनुमान के अनुसार जो इसका बेस मॉडल होने वाला है वो एट लाख से शुरू होकर स्टार्टिंग प्राइस इसकी बेस मॉडल की एट लाख से शुरू होकर ट्वेल्व लाख तक की आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों ये maruti suzuki की next model Maruti Vitara Brezza S U V आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी के साथ आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि ऐसी स्मार्ट कार की वीडियो मिले आपको सबसे पहले। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें।